Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Kissi ke Maan में भी ना अपने लिए अच्छी फीलिंग को जगाएं। अगर आप Kissi ke Maan में अपने लिए बहुत अमेजिंग फीलिंग को जगाना चाहते हो ना, और आप चाहते हो कि वो सामने वाला पर्सन आपके लिए बहुत ज़्यादा अमेजिंग फील करे, आपके बारे में हमेशा पॉजिटिव ही सोचे, ये प्रोसेस ना दो तरीके से वर्क करता है। पहला पार्ट इसका आता है कि आपको अपने अंदर से सारी की सारी डेस्परेट एनर्जी को निकालना, क्योंकि जब हम अपने भीतर से सारी की सारी डेस्परेट एनर्जी को रिमूव कर देते हैं ना, तो हमारा हर प्रोसेस ना हमारे लिए पावरफुली वर्क करने लग जाता है। और उसके बाद ना हमारा फाइनल स्टेप, जहाँ पे आपको उस पर्सन के साथ अपने रिलेशनशिप को हील करना है, आपको वो सारे थॉट्स उसे भेजने हैं जो आप चाहते हो कि वो आपके लिए अपने मन में ना सोचे। तो आपको पहले पार्ट में इस डेस्परेट एनर्जी को रिमूव करने के लिए क्या करना है ना, आपको पूरे टाइम ना अपने खुद के ऊपर फोकस करना है। आपको फील करना है कि आपकी जो पावर है ना आपकी थर्ड आई पे है, मतलब आपको अपना सारा ध्यान अपनी थर्ड आई पे लगाना है। जब आप अपनी थर्ड आई पे अपना सारा ध्यान लगा देते हो ना, तो उसके बाद पूरे दिन आप जो भी काम करते रहते हो ना, बार बार अपने आप को खींच के आपको अपनी थर्ड आई की तरफ आना है। जो भी आपके फालतू के विचार थे ना, जो इधर उधर बिखरे हुए थे, जहाँ पे आप ऐसी चिंताओं को फिक्र करने में, गॉसिप करने में और परेशान होने में जो भी ऊर्जा दे रहे थे ना, वो इकट्ठी होने लग जाएगी। और जब वो इकट्ठी होने लग जाएगी ना, तो वो एक जगह आकर सिमट जाएगी। और जैसे ही वो ऊर्जा पूरे दिन आपकी इकट्ठी हो जाती है, उसके बाद आपको इस प्रोसेस को रात में फाइनली डन करना है। आपको सुबह से अपनी जो भी पावर है ना, उसे बचाने की कोशिश करना है। और जब जब आप अपनी थर्ड आई पे अपना पूरा ध्यान लगाते हो ना, तो आपको अपनी थर्ड आई पे फील करके इस तीन पावरफुल अफर्मेशन को बोलना है। और वो तीन पावरफुल अफर्मेशन आपके खुद के अंदर की पावर से आपको कनेक्ट कर देंगे। और वो अफर्मेशन ये है कि I am powerful, I am strong और I am confident. I am powerful, I am strong and I am confident. जब आप ये तीनों अफर्मेशन बार बार पूरे दिन में अपने आप को बोलते रहोगे ना, तो आप अपने खुद के भीतर की पावर से ना खुद को कनेक्ट कर लोगे, जिसे आप भूले बैठे हो, जिसे आप परेशान होने में, चिंता करने में, फिक्र करने में और बहुत सारी परेशानियों के बारे में सोचने के लिए ना यूँ ही व्यर्थ में गंवा देते हो। और जैसे ही आप अपनी पावर को पूरे दिन याद करोगे ना और अपनी थर्ड आई पे अपना सारा ध्यान लगा दोगे ना, और रात तक आप फील करोगे कि आप कितना ज़्यादा पावरफुल एनर्जी को फील कर रहे हो, आप कितना ज़्यादा कॉन्फिडेंट अपने खुद के अंदर फील कर रहे हो। और जैसे ही आप इस पावरफुल और कॉन्फिडेंट एनर्जी के साथ खुद को कनेक्ट कर लेते हो ना, उसके बाद आपको इस फाइनल वाले स्टेप पे आना है, जहाँ पे ना हम उस पर्सन को याद करके उसके लिए वो सारे पॉजिटिव चीज़ बोलेंगे जो हम चाहते हैं कि वो पर्सन के मन में वही सारी बात हमारे लिए आ जाए। अब ये फाइनल पॉइंट को या तो आप उस पर्सन को याद करके भी कर सकते हो, चाहे आप उसकी फ़ोटो को देखकर भी कर सकते हो, और आप चाहो तो आप अपनी थर्ड आई पर भी उसे इमेजिन करके कर सकते हो इस प्रोसेस को। अब आपको क्या करना है ना कि आपको उस पर्सन को देखना है और उसकी तरफ देख के आपको उसकी आंखों में देखना है। और जब आप उस पर्सन की आंखों में देखोगे ना तो आपको सबसे पहले उस पर्सन को देख के ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस करना है। जी हाँ, आपको बिना किसी मतलब के उस पर्सन को सबसे पहले thank you बोल देना। आपको उस पर्सन को कहना है कि thank you so much and I love you, और उसके बाद आपको उसका नाम लेके उसे ये बोलना है कि thank you so much, आप मुझे अपनी इतनी सारी लविंग एनर्जी दे रहे हो। Thank you so much, आप मुझे अपनी इतनी सारी लविंग एनर्जी दे रहे हो। Thank you so much, आप मुझे इतनी सारी अपनी लविंग एनर्जी दे रहे हो। और जैसे ही आप इस अफर्मेशन को उस पर्सन को याद करके बोलोगे ना, उसकी आंखों में देख के, तो आपके और उस पर्सन के रिलेशनशिप में जो भी ऐसी चीज़ें थी ना जो आप दोनों के बीच में नेगेटिविटी फैला रही थी, आपके रिश्ते को ख़राब कर रही थी, आपके रिश्ते में एक पेन और एक सफरिंग वाली फीलिंग को जगा कर रखी थी, वो सारी की सारी ना रिलीज हो जाएंगी, वो सारी की सारी ना रिमूव हो जाएंगी। उसी समय ना वो पर्सन अपने मन में आपके लिए बहुत अच्छी फीलिंग को फील करने लगेगा। आपको ना कुछ टाइम बाद अपनी रियलिटी में वो सारी चीज़ें ना चेंज के रूप में नजर आएंगी। और ऐसा करने से आप जो चेंज देखोगे ना उस पर्सन में और उसके और आपके रिलेशनशिप में ना, वो देख करना खुद ब खुद आप हैरान होने वाले हो। सो गाइज, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.